Good morning to all of you. आज हम लोग बात करेंगे ब्रायोफाइट प्लांट्स की। ब्रायोफाइट प्लांट्स के बारे में पहली बात जान लीजिए कि ब्रायोफाइट प्लांट्स मॉइस्ट और शेडेड एरिया में रहना पसंद करते हैं। जहाँ पर मॉइस्चर ज़्यादा हो, छायादार जगह हो, शेडेड मतलब छायादार जगह, तो जहाँ पर छायादार जगह हो और मॉइस्चर ज़्यादा हो, ऐसी जगह में रहना पसंद करते हैं ब्रायोफाइट प्लांट्स। ब्रायोफाइट प्लांट्स को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से भी जानते हैं। एम्फीबियन मतलब क्यों कहते हैं एम्फीबियन? क्योंकि ये रहते तो सॉइल में हैं, लेकिन रिप्रोडक्शन करने के लिए ये वाटर पर डिपेंडेंट हैं, रिप्रोडक्शन करने के लिए वाटर पर जाते हैं, इसलिए इस प्लांट्स को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से जानते हैं। जैसे कि आपका फ्रॉग, फ्रॉग जो एम्फीबियन रहता ज़मीन में है लेकिन रिप्रोडक्शन सिर्फ पानी में करता है। इसी तरह ये आपके ब्रायोफाइट प्लांट्स रहने को ज़मीन में लाइव करते हैं लेकिन रिप्रोडक्शन सिर्फ वाटर में करते हैं। अगली बात लाइन कहती है एनसीईआरटी की कि ब्रायोफाइट प्लांट्स ज़्यादातर कहाँ रहते हैं, तो डंप प्लेस में रहते हैं। डंप प्लेस, हम्म, या ह्यूमिड प्लेस, ह्यूमिड मतलब जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो, हम्म, या छायादार जगह पर रहना पसंद करते हैं। छायादार जगह पे, डंप प्लेस पे, ह्यूमिड प्लेस पे, ऐसी जगह पर रहना पसंद करते हैं। अगली बात कह रही है इसकी कि ब्रायोफाइट प्लांट्स का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है किस चीज़ में, सक्सेशन करने में, इकोलॉजिकल सक्सेशन करने में। सक्सेशन मतलब जहाँ पर बे-, बेयर लैंड, बेयर रॉक्स थी, बेयर रॉक्स मतलब जहाँ पर बंजर, अ, चट्टानें थी, इसी बड़ी बड़ी चट्टानें थी जहाँ पेड़ पौधे नहीं थे, चट्टानों में, पत्थरों में, वहाँ पर इन्होंने बस्तियाँ बसाई हैं। कैसे? जब धरती पर कोई पेड़ वहाँ पे पत्थरों पे, चट्टानों पे नहीं उग पाते थे, तब वहाँ पर ब्रायोफाइट प्लांट्स वहाँ पे आसानी से ग्रो कर सकते हैं कम सॉइल पर। हम्म, वहाँ सॉइल नहीं थी तो वहाँ पर बिना सॉइल वाली जगह पर चट्टानों पे ये ब्रायोफाइट प्लांट्स वहाँ पे ग्रो कर गए। और ब्रायो प्लांट, ब्रायोफाइट प्लांट्स क्या किए, उसमें कुछ एसिड सिक्रीट किए और इससे वहाँ की रॉक्स थोड़ा सा डिकम्पोज्ड हुई और इनकी मरने से डेड बॉडी जो थी, इनकी डेड बॉडी भी वहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर बढ़ाई और इसकी वजह से वहाँ पे छोटे-छोटे प्लांट, वहाँ पे बाकी प्लांट ग्रो कर पाए। तो आपके ग्रो प्लांट को ग्रो कराने में बेयर लैंड जो बेयर रॉक्स थी, चट्टानें थी, तो उन चट्टानों पर खेती करने लायक वहाँ पे मिट्टी जो आई वो कैसे आई, इन्हीं की वजह से आई, ब्रायोफाइट प्लांट की वजह से आई है। फिर आगे चलते हैं तो अगली लाइन कहती है कि ब्रायोफाइट प्लांट्स की बॉडी थैलोफाइट प्लांट्स के कंपेयर में ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड होती है, मोर डिफ्रेंशिएटेड होती है। मतलब इसकी ये और ज़्यादा डेवलप होते हैं थैलोफाइट प्लांट की तुलना में, इनकी बॉडी ज़्यादा डेवलप्ड होती है, लेकिन इनकी बॉडी भी अभी भी थैलस जैसी ही होती है। थैलस जैसी होती है मतलब इसकी प्लांट बॉडी में ना तो लीफ होती हैं, ना ही स्टेम होते हैं, ना रूट होती है, ना फ्लावर होते हैं, ना फ्रूट्स होते हैं, ना सीड होते, कुछ भी नहीं होता है, ठीक है, ना ही वैस्कुलर टिश्यू होते, कुछ भी नहीं होता है। हम्म, तो इनकी इनकी फ्लाई इनकी बॉडी भी ऐसी ही होती है, लेकिन इनकी बॉडी थोड़ा सा डेवलप हो गई है थैलोफाइट प्लांट की तुलना में। क्या डेवलप हो गई है? इसमें रूट लाइक स्ट्रक्चर आ गया, लीफ लाइक स्ट्रक्चर आ गया, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर आ गया, जिसकी वजह से ये थैलोफाइटा प्लांट से थोड़ा ज़्यादा डेवलप हो गए हैं। अब बात करेंगे रूट लाइक स्ट्रक्चर जो है उसे हम राइजॉइड के नाम से जानते हैं। तो राइजॉइड क्या है? Root like structure. और ये रूट जैसा होता है, रूट जैसा काम करता है। और ये राइजॉइड या तो यूनिसेलुलर होगा, एक सेल से मिलकर बना होगा, या फिर मल्टी सेलुलर होगा, बहुत सारी सेल से मिलकर बना हुआ होगा। तो यूनिसेलुलर या मल्टी सेलुलर कुछ भी हो सकते हैं राइजॉइड्स। और इन राइजॉइड्स की मदद से इनकी थैलस जैसी बॉडी सॉइल से अटैच रहेगी, सबस्ट्रम से अटैच रहेगी। तो याद रखिए थैलोफाइटा प्लांट की बॉडी भी थैलॉइड थी, थैलस जैसी थी, और ब्रायोफाइट प्लांट की भी बॉडी थैलस जैसी है, लेकिन ब्रायोफाइट प्लांट की बॉडी में जो होती है उसमें राइजॉइड होते हैं, और जिसकी मदद से, राइजॉइड की मदद से ये क्या होते हैं, ज़मीन में चिपके हुए होते हैं, सबस्ट्रम के साथ अटैच्ड होते हैं। हम्म? फिर अगली लाइन कहती है, और ये राइजॉइड्स कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। अगली लाइन कहती है कि ब्रायो, अच्छा याद रखिएगा, ब्रायोफाइट प्लांट और थैलोफाइट प्लांट, ये दोनों प्लांट्स की मेन प्लांट बॉडी जो होती है वो आपकी गैमेटोफाइटिक होती है। याद रखिएगा, प्लांट दो स्टेज में जीते हैं, कोई भी प्लांट हो, या तो वो गैमेटोफाइटिक स्टेज में होंगे या फिर स्पोरोफाइटिक स्टेज में होंगे। तो याद रखिएगा, शुरू के दो प्लांट जो हैं, थैलोफाइट प्लांट और ब्रायोफाइट प्लांट्स, ये दोनों के दोनों प्लांट्स क्या हैं, इनकी मेन प्लांट बॉडी जो होती है वो मेन प्लांट बॉडी आपकी गैमेटोफाइटिक होती है, मतलब गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है इसकी मेन बॉडी में, इसलिए इनको गैमेटोफाइटिक कहते हैं। बाद के तीन प्लांट जो हैं, जैसे कि हम टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, ये तीनों प्लांट्स की मेन बॉडी क्या होती है, स्पोरोफाइटिक होती है। तो याद रखिएगा कि शुरू के दो प्लांट की मेन बॉडी कैसी होगी, गैमेटोफाइटिक होगी, मतलब ब्रायोफाइट प्लांट्स की मेन बॉडी गैमेटोफाइटिक होती है। और गैमेटोफाइटिक स्टेज हमेशा हैप्लॉइड होती है। तो याद रखिएगा, ब्रायोफाइट प्लांट्स हैप्लॉइड होंगे कि डिप्लॉइड, तो हैप्लॉइड होंगे। थैलोफाइट प्लांट हैप्लॉइड होंगे, और बाकी सारे plant pteridophyta plant, gymnosperm, angiosperm, बाकी सारे प्लांट डिप्लॉइड होते हैं। तो याद रखिएगा कि ब्रायोफाइट प्लांट जो होते हैं इनकी मेन प्लांट बॉडी जो होती है वो हमेशा हैप्लॉइड होगी और गैमेटोफाइटिक होगी। गैमेटोफाइटिक होगी तो मतलब भविष्य में जाकर इसमें गैमेट का फॉर्मेशन होगा। हम्म अब गैमेट के फॉर्मेशन के लिए क्या होंगे, इसमें सेक्स ऑर्गन लगे होंगे। गैमेटोफाइटिक बॉडी में सेक्स ऑर्गन लगे हुए होंगे, मेल सेक्स ऑर्गन भी होगा और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी होगा। मेल सेक्स ऑर्गन को एंथ्रीडिया के, एंथ्रीडियम के नाम से जानेंगे। तो मेल सेक्स ऑर्गन को एंथ्रीडियम के नाम से जानते हैं, और इस मेल सेक्स ऑर्गन में, एंथ्रीडियम में आपके एंथ्रोजॉइड का फॉर्मेशन होता है, मेल गैमेट का फॉर्मेशन होता है। तो मेल गैमेट का फॉर्मेशन किसमें होता है, मेल सेक्स ऑर्गन में।
मेल सेक्स ऑर्गन का नाम एंथ्रीडियम। एंथ्रीडियम नाम के मेल सेक्स ऑर्गन में एंथ्रोजॉइड नाम का गैमेट का फॉर्मेशन होता है। तो एंथ्रोजॉइड जो है वो गैमेट है, एंथ्रीडियम जो है वो सेक्स ऑर्गन है, मेल सेक्स ऑर्गन। तो मेल सेक्स ऑर्गन में मेल गैमेट का फॉर्मेशन हो गया। हम्म, और ये मेल गैमेट में लोकोमोशन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें लोकोमोशन करने के लिए फ्लैजला होता है। कितने फ्लैजला होते हैं? दो फ्लैजला होते हैं। याद रखिएगा एंथ्रोजॉइड जो होता है वो बाई फ्लैजलेटेड होता है, दो फ्लैजला पाए जाते हैं इसमें। हम्म, फिर अगली बात, इसके फीमेल सेक्स ऑर्गन को आर्कीगोनियम के नाम से जानते थे। फीमेल सेक्स ऑर्गन को आर्कीगोनियम कहेंगे, मेल सेक्स ऑर्गन को एंथ्रीडियम कहेंगे। हम्म, तो फीमेल सेक्स ऑर्गन को आर्कीगोनियम के नाम से जानते हैं, जो देखने में फ्लास्क आकार का होता है। हम्म, और इस आर्कीगोनियम में फीमेल सेक्स ऑर्गन में फीमेल गैमेट का फॉर्मेशन होगा। और कितने फीमेल गैमेट बनेंगे? सिर्फ एक फीमेल गैमेट बनता है, सिंगल एग का फॉर्मेशन होता है, एक ही फीमेल गैमेट बनता है और फीमेल गैमेट को एग कहते हैं। याद रखिएगा एंथ्रोजॉइड मतलब मेल गैमेट और एग मतलब फीमेल गैमेट। तो फीमेल गैमेट और मेल गैमेट दोनों बन गए। अब देखेंगे कि मेल गैमेट जो बना था, एंथ्रोजॉइड जो बना था, वो पानी में चला जाएगा, पानी में बह जाएगा और पानी में बहते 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 वो पहुंच जाएगा कहाँ पर? एग के पास पहुंच जाएगा और एग को जाकर फ्यूज कर देगा। तो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज हो जाएंगे और मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज होंगे तो क्या बनेगा? जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। तो इस तरह जाइगोट बन जाएगा। तो ब्रायोफाइट प्लांट में जाइगोट बनते कि नहीं बनते? हाँ बनते हैं। जो ब्रायोफाइट प्लांट हैप्लॉइड होते हैं, हम्म, और हैप्लॉइड प्लांट्स में हैप्लॉइड गैमेट बनेंगे, मेल और फीमेल गैमेट। मेल गैमेट को एंथ्रोजॉइड्स कहेंगे, फीमेल गैमेट को आपका एग के नाम से जानेंगे और ये मेल और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज हो जाएंगे और इस घटना को फर्टिलाइजेशन कहेंगे और इसके दौरान क्या बनेगा? जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। हम्म, अब आगे जाकर जाइगोट और डेवलप होंगे, जाइगोट से आगे जाकर स्पोरोफाइट प्लांट का डेवलपमेंट होगा। तो आपको बताए थे हम, प्लांट की दो स्टेज होती हैं, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट। तो प्लांट शुरुआत में प्लांट कैसा था? गैमेटोफाइट था, लेकिन प्लांट में क्या हुआ? जाइगोट बना और जाइगोट से स्पोरोफाइट प्लांट का जन्म होगा। तो जाइगोट से स्पोरोफाइट प्लांट जन्म लेते हैं। हम्म, और ये स्पोरोफाइट प्लांट गैमेटोफाइट प्लांट पे ही अटैच होते हैं, उनसे फ्री नहीं होते, इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं, ये डिपेंडेंट होते हैं। किस पर डिपेंडेंट रहते हैं? गैमेटोफाइट प्लांट पे ही अटैच रहते हैं और उन्हीं से न्यूट्रिशन लेते हैं, उन्हीं से नरिशमेंट लेते हैं, उसी की बॉडी में रहते हैं, हैबिटेट लेते हैं। तो हैबिटेट के मामले में, न्यूट्रिशन के मामले में आपके गैमेटोफाइट प्लांट पर ही डिपेंडेंट करते हैं। हम्म, याद रखिएगा स्पोरोफाइट प्लांट स्टेज जो है वह ब्रायोफाइट प्लांट की, वो स्पोरोफाइट स्टेज आपकी डिपेंडेंट है, फ्री लिविंग नहीं है। हम्म, फिर आगे चलते हैं तो अगली लाइन कहती है कि आपके स्पोरोफाइट प्लांट में आगे जाकर क्या बनेगा, स्पोर का फॉर्मेशन होगा। स्पोरोफाइट प्लांट में स्पोर बनते हैं, हम्म? तो स्पोरोफाइट प्लांट में स्पोर का फॉर्मेशन होगा और ये स्पोर जो बनेंगे वो मियोसिस नाम की घटना से बनेंगे। मियोसिस मतलब रिडक्शनल डिवीजन, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ याद रखिएगा, मियोसिस मतलब रिडक्शनल डिवीजन, क्योंकि मियोसिस जब भी होती है नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, इसलिए मियोसिस को रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं। तो मियोसिस में जब भी होगी तो रिडक्शनल डिवीजन कहलाता है, याद रखिएगा। और माइटोसिस को इक्वल डिवीजन कहते हैं, वहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम रहते हैं। तो यहाँ पर स्पोर फॉर्मेशन किस घटना के दौरान होगा, तो याद रखिएगा स्पोर का फॉर्मेशन मियोसिस नाम की घटना के दौरान होता है, इसलिए नंबर ऑफ क्रोमोसोम सीधे हाफ हो जाएंगे। हम्म? और स्पोर में नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो गए और स्पोर बन गया। अब क्या होगा, स्पोर आगे जाकर जर्मिनेट करेगा और एक नया गैमेटोफाइट प्लांट को जन्म देगा और इस तरह एक लाइफ साइकिल बन गई। गैमेटोफाइट प्लांट से गैमेटोफाइट प्लांट फिर से बन गया और इस पूरी लाइफ साइकिल को life cycle of bryophyte plants के नाम से जानेंगे। हम्म? अगली लाइन कहती है कि ब्रायोफाइट प्लांट्स का जनरली कोई खास इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन फिर भी ब्रायोफाइट प्लांट्स बहुत सारे जीवों का पेट भरते हैं, एज आ फूड यूज करते हैं बहुत सारे हर्बीवोरस एनिमल्स, मैमल्स, पक्षी, बर्ड्स और कुछ एनिमल्स इसको खाते हैं, उनका पेट भरता है, एज अ फूड लेते हैं। तो वो याद रखिएगा हर्बीवोरस ऑर्गेनिज्म के लिए फूड है। दूसरी लाइन कहती है स्फैग्नम, स्फैग्नम नाम का एक मॉस होता है, मॉस प्लांट है, मॉसेस है, स्फैग्नम नाम का एक ब्रायोफाइट प्लांट है जिसके पिट का फॉर्मेशन होता है। पिट क्या होता है? पिट एक तरह का फॉसिल है जिसको हम जलाने के लिए फॉसिल फ्यूल की तरह जलाने के लिए यूज करते हैं। जैसे हम कोयला जलाते हैं, पेट्रोल जलाते हैं, सब क्या है, फॉसिल फ्यूल है। वैसे ही फॉसिल फ्यूल एक बनता है पिट नाम का, और ये पिट नाम का फॉसिल फ्यूल किससे प्लांट से बनता है? स्फैग्नम के प्लांट से बनता है। हम्म? इसी स्फैग्नम के प्लांट का और भी बहुत सारा यूज है। तो स्फैग्नम के प्लांट्स में वाटर होल्ड करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसका यूज ट्रांसशिपमेंट के लिए करते हैं। ट्रांसशिपमेंट मतलब एक जगह से दूसरी जगह लिविंग मटेरियल को भेजना है, कोई लिविंग चीज़ को यहाँ से वहाँ भेजना है तो उसमें पैकेजिंग मटेरियल की तरह इसको यूज करते हैं, क्योंकि इसमें वाटर होल्ड करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, पानी को सोखने की क्षमता। इसलिए कोई जिंदा चीज़ को यहाँ से वहाँ भेजनी है तो किसमें पैक करते समय क्या भरते हैं, स्फैग्नम का यूज करते हैं पैकिंग करने के लिए। हम्म? जैसे आप पैकिंग करते हैं कोई चीज़ को तो कुछ डालते हैं ना घास फूस, तो यही घास फूस डाली जाती है लिविंग मटेरियल को ट्रांसशिपमेंट करते समय। हम्म?
फिर अगली लाइन कहती है मॉस और लाइकेन ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं किस चीज़ के लिए, इकोलॉजिकल सक्सेशन के लिए, मतलब रॉक्स पे कॉलोनी बसाने के लिए। जो पत्थरों पे, चट्टानों पे जो आप पेड़ पौधे देखते होगे, पहाड़ों पे जाओगे बड़े बड़े पेड़ लगे रहते हैं, तो क्या पहाड़ों पे शुरुआत से पेड़ रहे होंगे? शुरुआत में जाकर देखना, शुरुआत में आज से कई साल पहले वो चट्टानें थी सिर्फ, हम्म, वहाँ पहले सिर्फ ब्रायोफाइट प्लांट जिंदा रह सकते थे और लाइकेन, दो ही लोग ऐसे थे जो चट्टानों पर जिंदा रह सकते हैं, पत्थरों पर जिंदा हो सकते हैं। तो पत्थरों पे लगने वाले दो ही प्लांट हैं, कौन कौन से? ब्रायोफाइट प्लांट्स और लाइकेन। और इन्होंने वहाँ पर आपका बार बार लीचिंग आउट किया, सॉइल, सॉइल को बनाया, तो सॉइल का फॉर्मेशन किया, वहाँ पे ऑर्गेनिक वेस्ट इकट्ठा किया और इस कारण सॉइल बनते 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 बन गई और वहाँ पर आज की डेट में हायर प्लांट जिंदा रहने के लिए सुटेबल एनवायरनमेंट बन गया। इसलिए इकोलॉजिकल सक्सेशन में इन दोनों की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ब्रायोफाइट प्लांट्स की और दूसरा लाइकेन की। हम्म? अब अगली बात रखिए, ब्रायोफाइट प्लांट्स जहाँ भी उगते हैं वहाँ पर एक चटाई की तरह, मैट की तरह स्ट्रक्चर बना देते हैं, ज़मीन में सॉइल में बिछ जाते हैं और मैट की तरह जब बिछ जाते हैं तो वहाँ पर सॉइल इरोजन होने नहीं देते, मिट्टी का कटाव नहीं होने देते। बारिश कितनी तेज बारिश होगी वहाँ पर मिट्टी नहीं बहेगी, क्योंकि चटाई की तरह वहाँ पर मैट की तरह बिछ जाते हैं। हम्म? तो वहाँ पर मिट्टी के सॉइल इरोजन को, मिट्टी के कटाव को रोक लेते हैं, सॉइल इरोजन बिल्कुल नहीं होने देते हैं। ठीक है, हवा चले, आंधी चले, तूफान चले, मिट्टी नहीं बहेगी, वहाँ की नहीं उड़ेगी, सॉइल इरोजन नहीं होने देगा, प्रिवेंट सॉइल इरोजन। हम्म? और ब्रायोफाइट प्लांट्स को दो भागों में बांट दिया गया है, कौन कौन से? लीवर बॉट और मॉसेस। वैसे होने के तो और भी भाग हैं, लेकिन आपकी एनसीईआरटी बुक सिर्फ दो पार्ट में बताती है कि ब्रायोफाइट प्लांट्स को दो भाग में बांटा गया है, लीवर वॉट और मॉसेस। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, पढ़ेंगे लीवर वॉट। लीवर वॉट क्या होते हैं? हम्म? तो लीवर वॉट के बारे में पढ़ते हैं।